कई लोग करते हैं गुरुजी क्या आप दूद चड़ाना जरूरी है संकर पर कई लोग करते हैं गुरुजी क्या दई चड़ाना जरूरी है संकर पर शह चड़ाना जरूरी है घर चड़ाना जरूरी है शकर चड़ाना जरूरी है शिव महापुरान की कथा कहती है पाथ चीजे शंकर भगवान पर चड़ती है दूद अर्थाथ घर में लच्छमी की ब्रधी करता है इसलिए चड़ाया है दही शंकर भगवान पर इसलिए चड़ाते हैं क्योंकि यह परिवार को जोड़ता है जिसके परिवार में कलेश जादा होता है जिसके परिवार का परिवार में आपस में तकरार जादा होता है उसको दही जोड़ता है शाहद घर में चिड़चिड प्रवत्ती को समाप्त करता है घी रोग को समाप्त करता है शकर मिश्ठान घर में यदी लच्मी आकर जा रही हो तो मिश्थान समर्पित किया जाता इसलिए पंचामर्त इसनान का भाव शुमापुरान कहते हैं पंचामर्त इसनान भगवान इसलिए पाचीजे शंकर को समर्पित हैं दोध, दही, गरत, शहट, शकर, अर्धात, मिश्थान शकर से मूलता है या शुमा पुरण में शकर नहीं लिखी है मिश्थान अब लोग सकर पीस का रभीशे करते हैं पर उन्तों मिश्थान आर्थार गाय के दूद से निरमित कोई मिठाई और उस मिठाई से भधवान संकर का भीशे अब लोग भले सकर रखने लगे संकर जी के अभी सेख में पर यहां सकर नहीं लिखा है यहां मिश्थान हमारे यहां साहज भासा में करते थे उसको खाण और थात मिठा शुमापुरान की कथा करती है दरपन इतना बड़ा ले लो बंदर वाला अगर दरपन वाली नहीं तो इतना बड़ा दरपन लो हनमान जी के मंदर में जाकर क्योंकि हनमान संकर का ही उतार हनमान जी के मंदर में जाकर हनमान जी के उल्टे पाउं का थोड़ा सा सिंदू चरनका, THोड़ा सा सिंदूर, एक कागज में लेकर आ जाईह, और हनमानजी के छोटे भाई, हनमानजी छे भाई हैं, उसमें गतीमान, हनमानजी के छोटे भाई, गतीमान का नाम लेकर, उस दर्पन पर सिंदूर से तृषूल बना दो, सिंदूर से त्रिशूल बनाकर उस दरपन को घर के बाहर दरपन का मुख बाहर की ओर ऐसे बाहर की ओर मुख करकर दरपन को घर के बाहर या दरवाजे पर, बिल्डिंग पर, उपर जाली में फ्रंट में कहीं पर उसको लगा दीजिए महाराजी केवल शंकर का इस्तमर्ण करकर गतीमान का नाम लेकर हनमान के उल्टे पाउं का सिंदूर का त्रिशूल बनाकर जो दरपन को लगा देता है आपको एक महीने के अंदर अंतर मालूम पड़ जाएगा कि पिछले जो महीने निकले हैं उस महीने का अंदाजा लगाना कि घर में लोग कित्ते बिमार पड़ते थे और इस दरपन को लगाने के बाद बिमारी कम हुई कि नहीं नहीं हो कम तो ठंडा कर देना क्या जा रहा है पर तरके जरूर देखना विश्वास रखकर करोगे भगवान शिव का अनुमोदन करकर भगवान शंकर पर विश्वास रखकर करोगे तो बिमारी घेर नहीं सकी अकाल मृत्यों वो मरे जो काम करे चंडाल का काल उसका क्या विगाड़े जो भप्त हो महा काल का शंकर की अराधना करने वाला शिव का इस्वन करने वाला शिव का निवेधन करने वाला शिव अर्चना में डूबने वाला शिव का अनुमोदन करने वाला अभी दुखे नहीं हो सा तो शिव महा पुरान की कथा कती है शंकर को जितना जल प्रिय नहीं शंकर को जितना बेल प्रिय नहीं शंकर को जितना शमी प्रिय नहीं शंकर को जितना दूद दही प्रिय नहीं शंकर को अगर कुछ प्रिय है तो सत्य प्रिय है सत्यम शिवम सुन्दर इसलिए हमारे याँ शास्त्र कता है ब्रह्मा जी केत्की के फूल को लेकर आए उसने जूड़ बोला ब्रह्मा जी गाय को लेकर आए शंकर भगवान के सम्मुक में जूड़ बोला ब्रह्मा स्वयम जूड़ बोले तो सिर्क टा कर्मनाशन नदी प्रकट हुई और शिव महापुरान की कता कती है संकर को सत्यप्री है अगर जूड बोला है इसलिए शिव महापुरान का इसपश्टी करन किया जाए बंडन किया जाए तो पहले के समय में आदालत नहीं होती थी पहले के समय में पंचायत नहीं हो सकती थी पहले के समय में कोई निर्णायक मंदल नहीं होता था पहले के समय में केवल एक निर्णाय होता था गाओं के लोग ले जाकर संकर के मंदर में खड़ा कर देते थे और कहते थे उठा गंगा जली और कहते तुन्हें ऐसा नहीं किया गंगा जली उठा कर कहते कि तुने ऐसा नहीं करा क्यों गंगाजली उड़वाते थे क्योंकि लोगों ने शिव महापुरान सुन रखी थी शिव महापुरान में शिरिवेद व्यासजी बंडन करते है कि संकर के मंदिर में संकर के ओतले पर संकर के मंदिर के अंदर शिव की चोखट पर शंकर के अनमोधन में शिव महापुरान के अंतरगत शंकर के अनमोधन में शिव मंदिर में शिव चोखट पर अगर कोई भूल से भी झूट बोल देता है तो उसकी जिंदगी नरक जेसी निकलती है महाराण इसलिए कहते तो उठा गंगा जली और केदे तुने ऐसा में बॉल दे आपके भी जीवन में अगर किसी को कश्ट है फिर निवे दन करूँगा मंदिर में अगर बत्ती भले मत लगाओ मंदिर में भीफ भले मत जलाओ मंदिर में पेडा भले मत चड़ाओ अगर आपके महले में आपके पडोस में आपके परिवार में आपके नजदिये कमें अगर कोई दुखी है कश्ट में है उसको यदि प्रेम उसकी बानी भी बोल लिए एक रोटी भी प्रेम की खिला दी किसी के चेहरे पर इसमाईल ला दी तो मंदिर में दिया जलाने के बराबर है मंदिर में दीप जलाने के लिए बेल पत्र भगवान मता पारवती के अश्रू से है रुद्राच भगवान शंकर के अश्रू से है शमी पत्र, उमा और महिस्षर भगवान शंकर के विग्रह के सुक से जो जल प्रगट हुआ है उस जल से शमी की उत्पत्ती है दोनों के मिलाइस जैसे एक मुखी से लेकर चुदा मुखी तक रुद्राक्ष होते हैं आप पहले भी कथा में कहा एक मुखी से लेकर चुदा मुखी तक रुद्राक्ष होते हैं सभी रुद्राक्ष का अपना एक मंत्र होता है अपनी एक साधना होती है जिसके अनुसार रुद्राक्ष काम करता है एक मुखी रुद्राक्ष लच्मी की व्रधी के लिए होता है कभी मोका मिले तो एक मुखी रुद्राक्ष का जर्शन करना पर एक मुखी रुद्राक्ष जितना छोटे से छोटा होता है उतना सुक दे एक मुखी रुद्राक्ष लच्छनी की व्रत्धी के लिए होता है कारे सिध्धी के लिए होता है कोई धिकारी से भीकारी गरी बड़े से गरी बड़ा भी अगर धानन कर ले उसके घर में एक मुखी रुद्राच अकर प्रविश कर जाए तो सुक्का नुभाव करा देता है संपदा का नुभाव कराता है सरसुती का भाव प्रगट करता है बेभव का भाव देता है एक मुखी रुद्राक्ष का मंत्र है ओम हीम नमा ओम हीम नमा ये लच्छमी के लिए होता है दो मुखी रुद्राक्ष बांधा को हरता है कोई तकलीफ हा रही है कोई प्रसास्निक कारे है कोई काम नहीं हो रहा फाईल आगे नहीं बन रही बहुत पडलीफा रही है तो दो मुखी रुद्राक्ष जो व्यक्ति धारन करता है उसका कारे सफल होता है दो मुखी रुद्राक्ष का मंत्र है ओम नमहा दो मुखी रुद्राक्ष का शिव महापुराण में जो मंत्र दिया है ओम नमहा विदेश्वर सहीता के अंतरगत श्यु महापुराण में रुद्राक्ष के 14 मुखे रुद्राक्ष के मंत्र दिये हूँ आप श्यु महापुराण नहीं बढ़ सकते तो मंत्र लिखे लें 2 मुखी रुद्राक्ष का मंत्र ओम नमहा तीन मुखी रुद्राक्ष विद्या प्राप्ती के लिए होता है केसा भी अनपढ से अनपढ व्यक्ती हो जिसको विद्या में रुची ना हो पढ़ ही नहीं पा रहा हो चितवर्ती ही ना लग रही हो मन ही ना लग रहा हो पर सिंट कम से कम होते जा रहे हो तीन मुखी रुद्राक्ष उस बच्चे के गले में लाल धागे में डाल दीजिए नहीं डाल सकते तो बच्चे के कमरे में जहां वो पढ़ता है विद्ध्याद्यान करता है उसके कमरे में लगा दीजिए तीन मुखी रुद्राक्ष का मंत्र है ओम, क्लीन, नमह, ओम, क्लीन, नमह, ये तीन मुखी रुद्राक्ष का मंतर है इन मंतर को कैसे सिद्ध करना है वो आपको 14 मुखी के रुद्राक्ष के पून होने पर बढ़नन करते है तीन मुखी रुद्राक्ष का बढ़नन है ओम किलिंग नमहा चार मुखी रुद्राक्ष खोई होई बस्तू को प्रदान कर देता है महराज, यदि कोई बस्तू आपके खो गई है, कोई समान आपका रखा गया नहीं मिल रहा, चार मुखी रुद्राक्ष को एक चावल की कटोरी में अक्षत की कटोरी में घर के केंदर विंदू में रग दीजी महराज चार मुखी रुद्राक्ष दो रातरी तक रखा रहेगा तीसरी रातरी को खोई हुई वस्तु आके घर में कहीं पर भी प्राप्त हो जाएगी पर होगी मालूम पढ़ जाएगा कि बस तु यहाँ है चार मुखी रुद्राक्ष का मंत्र है ओम हीम नमहा ओम हीम नमहा फिर वर्णन आया पांच मुखी रुद्राक्ष ये कारे में सिद्धी देता है बेपार नहीं चल रहा हो कोई नई धुकान खोली हो नहीं फिक्टरी खोली हो नया कोई कारे करने जा रहा हो नहीं हो रहा है पैसा लग रहा है पर आवक नहीं हो रही है तो पांच मुखी रुद्राक्ष हल प्रदान करता है इसका मंत्र है ओम हीम नमह ओम हीम नमह छे मुखी रुद्राक्ष अटके हुए काम को सफल बनाता है जिसका विभा नहीं हो रहा हो शाधी नहीं हो रही हो रिष्टे बहुत आ रहे हो सम्मंद नहीं हो रहा हो तो छे मुखी रुद्राक्ष इस्त्रियो हो चाए पुरुष हो उसके गले में लाल धागे में डाल दिया जाए छे मुखी रुद्राक्ष का मंत्र है ओम हीम हूम नमहा ओम हीम हूम नमहा ये छे मुखी रुद्राक्ष का मंत्र है साथ मुखी रुद्राक्ष श्री शिवाइ नमस मतुप हम चेकर जोची Montyzer श्री शिवाइ नमस मतुप हम हम चेकर श्री शिवाइ नमस मतोप हम हम